तो इस वीडियो में हम देखेंगे रिएक्ट से एपीआई कैसे यूज़ कर सकते हैं। अभी तक हमने मोस्टली एप्लीकेशन बनाई है जिसमें कोई भी एक्सटर्नल एपीआई कॉल नहीं की गई है। तो इस वीडियो में हम एक REST API कॉल करके देखेंगे यूजिंग fetch API. Fetch का ऑलरेडी वीडियो हम जावास्क्रिप्ट में बना चुके हैं, तो आप समझ सकते हो कि fetch क्या है। यहाँ हम उसे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, बट उसको डायरेक्टली यूज़ करके देखेंगे। तो मैंने एक टेम्पलेट पहले से लिया हुआ है, इमेज जनरेटर। सिंपल टेम्पलेट है जिसमें एक एच वन है, एक डिव है और यहाँ पे एक इमेज जनरेटर नाम से लिखा हुआ है। इसके अंदर मैं एक बटन और क्रिएट करता हूँ और एक इमेज पुट कर देता हूँ। तो बेसिकली एक बटन होगा जिससे कोई भी रैंडम इमेज आएगी और वो इस इमेज टैग में आ जाएगी। तो ये एस आर सी जो पार्ट है वो हमारा एक स्टेट वेरिएबल होगा। तो स्टेट वेरिएबल हम हुक से बनाएंगे। तो यहाँ पे हुक जैसे हम इनिशियलाइज करते हैं कांस्टेंट में एस आर सी और सेट एस आर सी और यूज स्टेट के बराबर उसको यूज स्टेट हुक के बराबर पुट कर देंगे। इनिशियली यू आर एल को आप ब्लैंक ले सकते हो कि कोई भी यू आर एल इस इमेज का होगा नहीं। यूज स्टेट को इंपोर्ट कर लीजिए। अब इसके बाद मैं एक फंक्शन लिखूंगा जिसमें हमको वो इमेज गेट करनी है एक ऑनलाइन एपीआई से। तो मैं गेट इमेज और इसको एसिंक ऑपरेशन लिख रहा हूँ। एसिंक इसलिए क्योंकि जो ऑपरेशन, जो यूआरएल हम पुट करेंगे वो थोड़ा टाइम लेगा, तो उसके लिए हम अवेट ऑपरेशन लगाएंगे। तो कांस्टेंट Response में मैं अवेट और fetch कॉल कर देता हूँ। तो fetch इसी तरह से ही हम यूज़ करते हैं, हमने पहले भी वीडियोज़ में देखा हुआ है। तो ये एक डॉग एपीआई साइट है जिसको आप यूज़ कर सकते हो और सिंपली ये एक आपको यूआरएल देता है जिसको कॉल करने पे आपको एक डॉग इमेज का रैंडम यूआरएल मिल जाता है। तो यहाँ पे मैंने ये यूआरएल पुट कर दिया तो fetch इसको fetch कर लेगा। बट fetch में डायरेक्टली डेटा नहीं आता है, पहले उसमें एक Response आएगा जिसको आपको जेसन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो वही सेम प्रोसेस हम करते हैं, हम अवेट Response डॉट जेसन करते हैं, इससे हमको एक डेटा मिलेगा। तो इसको हम एसआरसी में पुट कर सकते हैं। पर एसआरसी में पुट करने से पहले एक बार सही रहेगा कि आप देख लें कि डेटा प्रॉपरली आ रहा है या नहीं। तो मैं कंसोल लॉग में इस डेटा को प्रिंट करके देखता हूँ और बटन क्लिक पे ये ऑन क्लिक से आप कॉल भी कर लीजिए। तो यहाँ मैं एरो ऑपरेशन बना के उसमें सीधे इसको कॉल कर लेता हूँ। तो गेट इमेज को जब भी आप बटन क्लिक करेंगे तो कॉल हो जाएगा और वो उस एपीआई को fetch करेगा। तो अब इसके कंसोल लॉग खोल लेते हैं। तो कंसोल में आप देखोगे तो यहाँ पे सक्सेसफुली आ रहा है क्लिक करने पे। तो मैसेज और स्टेटस दो चीज़ें आ रही हैं। तो मैसेज में यूआरएल है तो हम उसी को ही एसआरसी के बराबर सेट कर देंगे। तो डेटा डॉट मैसेज सेट किया, अब गेट इमेज करके देखते हैं। तो यहाँ पे एक डॉग इमेज रैंडमली आ रही है। हर बार आप क्लिक कर रहे हो तो नई डॉग इमेज रैंडमली जनरेट हो रही है। इसी को थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग बनाते हैं। ये एपीआई में कुछ और चीज़ें भी हैं। तो यहाँ पे आपको सारी डॉग्स की ब्रीड की लिस्ट मिल सकती है कि कितने तरह के डॉग होते हैं। उससे हम एक लिस्ट बनाएंगे कि कौन से डॉग की इमेज हमको चाहिए। तो एक और लिस्ट ऑफ ब्रीड से मैं एक फंक्शन बनाता हूँ जो सारी लिस्ट गेट कर सके।
तो सेम टाइप का फंक्शन बनेगा जिसमें एसिंक ऑपरेशन लगाएंगे और वैसे ही जो हमने पहले किया था कि fetch ऑपरेशन लगा के ये लिस्ट वाला भी गेट करके देखेंगे। तो बिल्कुल जैसा ऊपर का कोड है वैसा का वैसा आपको कॉपी करना है, इसमें बस यूआरएल चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे जो लिस्ट ऑल वाला यूआरएल था वो मैंने कॉपी कर दिया है। बाकी प्रोसेस सेम रहेगा, चाहे कोड आप कॉपी कर लो, डेटा आएगा। तो इस लिस्ट को हम कहीं यूज़ करना चाहते हैं तो इस लिस्ट से हमको देखना होगा कि कौन-कौन सी ब्रीड्स हमारे पास आ रही हैं। तो यूज़ इफेक्ट में मैं इसको डायरेक्टली कॉल करके देखता हूँ। तो यूज़ इफेक्ट हुक आपको पता है हर बार कॉल हो जाता है, यहाँ डिपेंडेंसी पुट करना ज़रूरी है वरना इनफाइनाइट लूप बन जाएगा। और लिस्ट ब्रीड को मैं यहाँ कॉल कर लेता हूँ। तो जैसे ही आपका री रेंडर चालू होगा, इसको यहाँ नीचे भी पेस्ट कर सकते हैं ताकि लिस्ट ब्रीड, क्योंकि आपने ऊपर डिफाइन किया है। अब आप देखो तो यहाँ पे ये सारी ब्रीड्स आ रही हैं। तो ब्रीड है और अंदर उसकी एरे एम्प्टी है, उसमें कोई डेटा नहीं है। तो वैसे भी हमको केवल ब्रीड के नेम चाहिए थे, तो अब केवल नेम्स निकालने के लिए आपको कीज़ निकालनी पड़ेंगी। तो कीज़ कैसे निकलेंगी? डायरेक्टली कीज़ फंक्शन ऐसा कुछ होता नहीं है। कीज़ के लिए अगर आपको पता हो, हमने जावास्क्रिप्ट में एक वीडियो बनाया था ऑब्जेक्ट कंस्ट्रक्टर से रिलेटेड, उसमें आप ऑब्जेक्ट डॉट कीज़ यूज़ कर सकते हो। तो ऑब्जेक्ट डॉट कीज़ से कोई भी ऑब्जेक्ट की कीज़ आ जाएंगी, तो इसकी भी सारी कीज़ यहाँ पे दिखाई देनी चाहिए। तो यहाँ आपको दिख रहा है 94 इस तरह से अलग-अलग ब्रीड की एक लिस्ट एक एरे फॉर्मेट में आपके पास आ गई है। अब ये एरे को डायरेक्टली हम कैसे एक लिस्ट में बनाएं वो काफ़ी ईजी है, हम कई बार कर चुके हैं। एक मैप बना के हम इसको लिस्ट में पुट करेंगे। तो मैं सारी ब्रीड्स को इस कांस्टेंट में पुट कर देता हूँ और उसके बाद हम रिटर्न करेंगे सीधे ब्रीड की एक लिस्ट। तो मैं एक मैप ऑपरेशन बनाता हूँ, इसमें मैं ब्रीड आइटरेटर लूँगा और उससे एक लिस्ट टैग बार बार पॉपुलेट कर लूँगा। तो एक लिस्ट के अंदर हम एक बटन क्रिएट कर देते हैं। इस बटन को क्लिक करेंगे तो हम चाहेंगे कि उसी ब्रीड का एक डॉग का इमेज आए। तो मैं ये लिस्ट ब्रीड जो फंक्शन है इसको डायरेक्टली यहाँ भी कॉल कर सकता हूँ। एक बार के लिए इमेज हाइड कर देते हैं और चेक करते हैं कि ये फंक्शन कॉल कर रहा है क्या। तो यूएल के अंदर ये सारे एल आई एलिमेंट का लिस्ट जनरेट होना चाहिए। तो लिस्ट ब्रीड को मैं यहाँ सीधे कॉल करता हूँ। तो इस तरह से ये वो जो लूप क्रिएट होगा जिससे बहुत सारे एलिमेंट आएंगे वो अपने आप यहाँ मैप होने चाहिए। तो अभी यहाँ एक एरर आ रहा है। जनरली ऐसा नहीं होता अगर लूप सही से क्रिएट हो जाता तो वो एरर क्यों है, उसका रीज़न है कि ऊपर हमने एसिंक ऑपरेशन यूज़ किया है। ये एक एसिंक फंक्शन है। तो एसिंक फंक्शन आपको पता होगा कि वो एकदम सिंक्रोनसली नहीं चलता है लाइन बाय लाइन और आपको रिजल्ट में थोड़ा टाइम लगेगा। यानी जब आपने लिस्ट ब्रीड कॉल किया होगा रिएक्ट में फर्स्ट टाइम तो रेंडर क्या हुआ होगा, अनडिफाइंड या ऐसा कुछ। तो उस वजह से शुरू में ही एरर आ रहा है क्योंकि आपके पास एकदम सही टाइम पे रेंडर नहीं हो रहा है एल आई। तो एसिंक फंक्शंस को हम थोड़ा अलग से डील करेंगे, तो उसके लिए हम कुछ एक और नई तरीका यूज करते हैं जिससे कि हम उसको लिस्ट में बना सकें।
तो हम ये पार्ट यहाँ से कट कर लेंगे जो रिटर्न हम कर रहे थे, और हम इससे केवल लिस्ट ब्रीड ही रिटर्न करवाते हैं। तो ये पूरा ऑपरेशन एसिंक है, तो ये थोड़े टाइम बाद करता है रिटर्न। तो हम यूज़ इफेक्ट में इसको ट्राई करके देख सकते हैं कि यूज़ इफेक्ट में ये प्रॉपरली चलेगा क्या। तो उसके लिए हम यहाँ यूज़ इफेक्ट को भी एसिंक बनाने का ट्राई करते हैं, पर इसमें एक वार्निंग आ रही है। अगर इस वार्निंग को आप देखोगे तो ये आपको बताएगा कि यूज़ इफेक्ट को आप एसिंक ऑपरेशन नहीं बना सकते। उसके कई रीजंस हैं कि वो रेंडर में प्रॉब्लम करेगा। तो ये आपको दिखा रहा है कि कैसे एसिंक फंक्शन fetch डेटा इस तरह से आपको बनाना चाहिए और उस fetch डेटा को नीचे उसी यूज इफेक्ट में आप कॉल कर सकते हो। तो यहाँ पे इसने एक एग्जाम्पल भी दे रखा है जो डॉक्यूमेंटेशन से आया होगा सीधे। तो वैसा ही हम करते हैं, हम एसिंक सीधे यूज इफेक्ट के अंदर वाले फंक्शन को एसिंक नहीं बनाते और जिस तरह से इसने दिखाया है कि fetch डेटा वैसा हम क्रिएट कर देते हैं। तो मैं ये सीधा टेम्पलेट ही कॉपी कर रहा हूँ जो इसने सजेस्ट किया है, और उसके अंदर हम ब्रीड्स की जो लिस्ट है उसको गेट करेंगे। तो हमारा जो रिस्पॉन्स है वो तो इससे आएगा। तो मैं इनका जो टेम्पलेट है वो चेंज कर देता हूँ, थोड़ा यहाँ से क्लीन अप कर लेते हैं। अब हमारे पास यहाँ ब्रीड्स तो आ जाएंगी यूज़ इफेक्ट में, पर सही टाइम पे उसको यहाँ पे पॉपुलेट भी करना है। तो अगेन हम स्टेट वेरिएबल्स यूज़ कर सकते हैं। तो स्टेट वेरिएबल्स में मैं पूरी लिस्ट ही पुट कर दूंगा। तो एक लिस्ट नाम से स्टेट वेरिएबल और सेट लिस्ट उसका सेटर बनाते हैं, यूज स्टेट रखते हैं। शुरू में क्योंकि लिस्ट एकदम खाली होगी तो हम नल एलिमेंट रिप्रेजेंट करेंगे। अब यहाँ लिस्ट ब्रीड की जगह सीधे लिस्ट ही, तो इनिशियली वो नल होगा तो वैलिड वैल्यू है, एरर नहीं आएगा, और बाद में हम सेट फंक्शन से सेट लिस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हम वो जो मैप से हमने पूरा जनरेट किया था अगेन वही सेम प्रोसेस करते हैं। तो ब्रीड्स डॉट मैप और उसमें ब्रीड के आगे हम जो लिस्ट है वो एलिमेंट पुट कर देंगे। तो एल आई लिस्ट और उसके अंदर ब्रीड। तो इसको एक बार चेक करके देखेंगे तो ये पूरा मैप है, आपको एक लिस्ट रिटर्न करेगा जिसमें कि 94 एलिमेंट उस तरह से होने चाहिए। तो अगर ये सही से काम करता है तो यहाँ एक लिस्ट आनी चाहिए। तो अब आप देख रहे हो यहाँ पे एक लिस्ट क्रिएट हो गई है। तो फाइनली एसिंक ऑपरेशन से भी हम सेटर के थ्रू कर सकते हैं इस चीज़ को। अब मैं इसमें बटन चाहूँगा क्योंकि बटन को क्लिक करके ऐसा लगेगा कि मैं उसी ब्रीड के इमेज को क्रिएट कर रहा हूँ। तो इसमें एक बटन सब में ऐड कर देते हैं। तो लिस्ट भी हटा देते हैं क्योंकि लिस्ट हमको स्पेशली नहीं चाहिए, तो डिव में भी ईजियर। तो मैं यहाँ पे डिव और उसके अंदर बटन क्रिएट कर रहा हूँ। तो अब ये सारे बटन्स आ गए हैं। ऊपर एक गेट इमेज का है, बाकी सब ब्रीड वाले बटन है। गेट इमेज वाला भी आप चाहें तो अभी के लिए हाइड कर सकते हो। इसके अलावा अब इमेज जो थी वो हमको रखनी पड़ेगी। अभी मैंने जैसे इमेज को कमेंट आउट किया है तो उस स्पेस को वापस क्रिएट करना पड़ेगा कि इनको क्लिक करते ही वो कॉल हो। तो अभी हमने केवल लिस्ट जनरेट की है, इसका जो बटन है उसका एक्शन से अभी कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि उस पर ऑन क्लिक नहीं है और उस पर कोई एपीआई भी कॉल नहीं है। तो अभी तो मैं एक डिव और क्रिएट कर देता हूँ और इसमें हम इमेज को सेपरेट रखेंगे। तो इमेज टॉप पे आएगी, गेट इमेज जो बटन था उसके नीचे और ब्रीड्स वाले से ऊपर।
तो एक और फंक्शन बनाते हैं get image by breed, almost same होगा, बस एपीआई डिफरेंट होगी। तो जैसे यहाँ पे सारी ब्रीड सारी थी, इसमें हम ब्रीड पास कर सकते हैं क्योंकि जब आप बटन पे क्लिक करोगे तो आपको ब्रीड का नेम तो पता ही है। तो यहाँ पे बाय ब्रीड भी इस तरह से एक एपीआई दी हुई है, इसको आप कॉपी कर लीजिए। इसमें बस ब्रीड का नाम आता है बीच में, तो यहाँ आप देख रहे हो हाउंड लिखा हुआ है बीच में। इसको मैं स्ट्रिंग लिटरल बना लेता हूँ और यहाँ पे हम ये वेरिएबल की तरह हाउंड की जगह ब्रीड का नाम दे देंगे। तो कोई भी ब्रीड पास करोगे तो एपीआई डिफरेंट हो जाएगी और उस तरह से वो कॉल करेगी। बाकी सब प्रोसेस सेम है, बट इसमें क्या है, पूरा एक एरे आता है। तो मैं उसकी जगह ये ब्रीड लिस्ट वाला ये फंक्शन यूज़ करूंगा जिसमें लास्ट में आप देख रहे हो यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल भी दिया है। तो यहाँ पे आपको लास्ट में रैंडम जोड़ना है, इससे क्या है एक ही इमेज रिटर्न होगी और हमें एक ही चाहिए रैंडम इमेज कोई भी उस ब्रीड की। बाकी नीचे का पूरा सिस्टम सेम रखना है हमको, वही डेटा डॉट मैसेज से इमेज मिल जाएगा यूआरएल और वो हम इस पर सेट कर देंगे। तो कुछ भी ऐसा हमको चेंज नहीं करना है। तो ऑन क्लिक पे मैं इस पूरी चीज़ को कॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इमेज बाय ब्रीड वाला फंक्शन कॉल करना है और ब्रीड उसमें आप ज़रूर पास करो वरना एपीआई वैलिड नहीं होगी। तो अब देखते हैं, इस पर क्लिक किया तो यहाँ एक इस तरह का अलग टाइप का डॉग आया। कोई नॉन ब्रीड जैसे बॉक्सर क्लिक किया तो ये बॉक्सर टाइप का डॉग आया, उस पर बार बार भी क्लिक करोगे तो सेम बॉक्सर ब्रीड का डॉग रिटर्न होगा और आप और भी इस पर चेक कर सकते हो। तो सही से हमारा पूरा ये काम कर रहा है। अभी क्या है, लिस्ट थोड़ी सी अजीब दिख रही है तो मैं डिव भी हटा देता हूँ। हम चाहेंगे कि सारे बटन एक साथ दिखें और इजीली क्लिकेबल हों, वरना काफ़ी स्क्रॉल करना पड़ रहा है। यहाँ पे बुलडॉग मैं क्लिक करता हूँ और बार बार आप कुछ भी क्लिक करो तो वो सेम ब्रीड आती है। तो ये एक तरह से यहाँ हस्की मैंने क्लिक किया तो हस्की आ रहा है। तो इस तरह से कोई भी डॉग ब्रीड जनरेटर यहाँ पे क्रिएट हो गया है। तो ये तो था सिंपल गेट एपीआई। इसी तरह से पोस्ट और दूसरी एपीआई भी आप यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप fetch का अलग से हमारा एक वीडियो है वो देख सकते हो, उसमें हमने सारे एपीआईज बताए हैं, उनको इसी तरह से रिएक्ट में यूज़ कर सकते हो और स्टेट वेरिएबल से उनका जो भी रिस्पॉन्स है उसको सेट कर सकते हो।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।